Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अक्सर मैं अपने वीडियोस के जरिए कोशिश करता हूं कि Bike और स्कूटर के मेंटेनेंस के नाम पे जो फालतू खर्चे हो रहे हैं उनसे आपको बचाऊं, उसके बारे में आपको बताऊं। साथ ही Bike और स्कूटर का कितने कम पैसे में कितना बेहतर तरीके से मेंटेनेंस किया जा सकता है इसके बारे में बताते रहता हूं। लेकिन फ्रेंड्स देखिए, कुछ चीज़ें ऐसे कई बार क्या होता है कि बहुत थोड़े पैसे बचाने के चक्कर में या गलत जानकारी होने की वजह से नुकसान हो जाता है और ऐसा ही सेम आज का टॉपिक भी है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इंडिया में देखिए क्या बहुत ही कॉमन है, मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि अपने Bike के Chain को ल्यूब करने के लिए Chain में जो Used Engine Oil है, जो जला हुआ mobil होता है, उसे जो पुराना mobil होता है उसे डालते हैं। बहुत से लोग ऐसे करते हैं, बहुत ही कॉमन है। मैं खुद भी कुछ सालों पहले तक ऐसा ही करता था, अपने Bike के भी Chain में जो मेरा पुराना Bike था वहाँ पे जो जला हुआ mobil है उसे ही डालता था। अब फिर देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आप Chain में जो Used Engine Oil है उसे डालते हो या फिर Grease जो है Grease लगा देते हो, तो उससे क्या होता है कि Chain में बहुत ज़्यादा जो डस्ट है, जो डेब्रीज है, जो गंदगी है, जो धूल वगैरह है, जो हवा में धूल मिट्टी होता है, वो सब बहुत तेज़ी से Chain में जमा होने लगता है। और आगे चल के ये क्या होता है कि जो Chain का आगे का Sprocket आप देख रहे हो, इस Sprocket के आसपास बहुत ज़्यादा स्लज का फॉर्मेशन हो जाता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदगी जमा हो जाती है। और दिक्कत ये भी है कि जो आगे का Sprocket है वो क्लोज होता है, वो हमें दिखाई नहीं देता है, किसी भी Bike में वो दिखाई नहीं देता। ये एक और प्रॉब्लम की बात है। अब फ्रेंड्स, अगर Chain इतना ज़्यादा गंदा होगा, Chain में इतना ज़्यादा डस्ट डेब्रिस जमा हुआ होगा, तो मैंने आपको कई वीडियोस में समझाया कि Chain का इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा है, क्योंकि Chain ही हमारे Bike का फाइनल ड्राइव यूनिट होता है और इंजन जो भी पावर प्रोड्यूस किया है उस पावर को फाइनली Chain ही हमारे Bike के पीछे चक्के तक पहुंचाता है। इसलिए Chain का सही स्लैक यानी Chain ज़्यादा ढीला नहीं हो, ज़्यादा टाइट नहीं हो, ये जरूरी है। Chain बहुत ज़्यादा सूखा नहीं हो, ये भी जरूरी है। और ये भी जरूरी है कि Chain बहुत ज़्यादा गंदा नहीं हो। अब सवाल है कि यहाँ पे क्या करना चाहिए। देखिए, मैं आपको सस्ता और टिकाऊ जुगाड़ बताता हूँ, बहुत महंगा मैं कुछ बताने वाला नहीं हूँ, क्योंकि Chain के नाम पे बहुत से लोग मेंटेनेंस के नाम पे खर्चा नहीं करना चाहते, क्योंकि बहुत सारे Bike वगैरह का Chain जो है वो सस्ता ही होता है, हज़ार से नीचे या हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ में मिल जाता है। देखिए, तीन तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। पहला पॉइंट तो यही है कि आप जो जला हुआ mobil जो Grease है उसके जगह में एक सस्ता और एक बहुत ही बेहतर प्रोडक्ट जो कि है S A E ninety gear oil. जी हाँ, इस Gear oil को आप डाल सकते हो, इससे ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। डस्ट डेब्रिस जो Gear oil है वहां पे अट्रैक्ट नहीं होता है, काफ़ी सस्ता मिलता है। आप सौ दो सौ एम एल का अपने आसपास का जो ऑटोमोबाइल स्टोर है वहां से खरीद सकते हो, वहां पर आसानी से आपको बहुत सस्ता ही मिल जाएगा। आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। बॉश का मैं आपको बताना चाहूँगा, एक लीटर का जो engine oil, जो हमारा Gear oil है नाइन्टी वाला, वो आपको दो सौ साठ रुपये में मिल जाएगा और एक लीटर तो बहुत ज़्यादा होता है, ये सालों तक आपका चल जाएगा। तो आप इसे यूज़ करें, ये ज़्यादा बेहतर होता है। सौ दो सौ वाला बॉटल भी यूज़ कर सकते हो। सेकंड पॉइंट ये है कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि जब खुद से अपने Bike के Chain को क्लीन करते हैं तो जो टूथब्रश होता है उसका यूज़ करते हैं, टूथब्रश का यूज़ करते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा उससे बेहतर ये होता है कि जो मैं ब्रश का यूज़ करता हूँ, ये वाला ब्रश जो आप देख रहे हो ये बहुत ही सस्ता है, सिर्फ इसका दाम सिक्सटी एट रुपये है। आप इसे भी मंगा सकते हो, इसका भी जो बाइंग लिंक है आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप Gear oil यूज़ नहीं करना चाहते हो और कुछ और प्रीमियम प्रोडक्ट चाहते हो तो फिर आप Chain Lube का भी यूज़ कर सकते हो। मोटुल और भी बहुत सारे ब्रांड का Chain Lube आता है। मैं भी फिलहाल अपने Bike का जो Chain वगैरह है वहाँ पे Chain Lube को ही डालता हूँ और जो ल्यूब है उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए ज़्यादा खर्चा नहीं करना, ज़्यादा चेंजेस भी नहीं करना है, जस्ट जो जला हुआ mobil है, जो Grease है उसे यूज़ मत करें। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये Chain. और ये मत सोचो कि आप हज़ार बारह सौ रुपये का होता है ये, कोई बात नहीं खराब हो जाएगा तो मैं इसे चेंज कर दूंगा। मैं आपको समझाना चाहूँगा कि Chain से क्या होता है कि जो इंजन है उसका परफॉर्मेंस कैसे मिलेगा, पावर आउटपुट कैसे मिलेगा, आपका Bike का जो एक्सेलरेशन कैसा मिलेगा और आपके सबसे इंपॉर्टेंट जो Bike है उसे आपको माइलेज कैसा मिलेगा, ये बहुत हद तक तो Chain है उसके कंडीशन के ऊपर में डिपेंड करता है। तो ये इग्नोर करने वाला पार्ट बिल्कुल नहीं है। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.